डॉन्बास का प्रवेश दुआर कहा जाने वाला युक्रेणी शहर अवदिवका साल 2014 से ही रूस के लिए एक ऐसा अभेद किला बना हुआ था जिस पर रूस अभी तक कबजा नहीं कर पाया था और युक्रेणी युद में रूसी सेना बार बार अवदिवका पर कबजा करने की कोशिश कर रही थी लेकिन हर बार उसे नाकाम्याबी ही मिली क्योंकि पूरा अवदिवका युक्रेणी सेना के लिए एक धाल बना हुआ था और युक्रेणी सेनिकों ने इसकी किले बंदी इ और कबजे से एक दिन पहले ही युक्रेनी सैनिक अफदिवका का मैदान छोड़ कर भाग निकले। और इस भगदल के दौरान करीब 1000 युक्रेनी सैनिको को रूसी सेना ने बंदी बना लिया था। और अफदिवका से सुरक्षित निकले सैनिको में युक्रेनी सैनिको की गिंती ही नहीं की थी। नियोक टाइम्स का कहना है कि युक्रेनी सैनिको को पकड़ने के लिए रूसी सेना ने एक नई रणनी ती बनाई थी। जो पूरी तरह से रूसी फौज के पक्ष में गई। नियोक टाइम्स ने अपनी रिपोर्ट में जो खुलासा किया है उस से युक्रेनी सैना की टॉप लीडर्शिप पर भी कई सवाल उठ रहे हैं। अखबार का कहना है कि सेना ने इस विशय की गंभीरता को कम तर किया है और असल सैनिकों की संख्या जिन्हें रूस ने पकड़ा है उन्हें कम करके दिखाया है। चरण में रूसी सेना के दबाव में कुछ युक्रेनी सैन एक बंदी बनाये गए हैं। वहीं दोसरी तरफ युक्रेनी सेना के एक अन्य अधिकारी का दावा है कि अवदिवका में सिर्फ छे युक्रेनी सैनिकों को बंदी बनाये गया है। जो तीसरी अलग एसॉल्ट ब्रिगेड का हिस्सा थे। वहीं अवदिवका से निकलने को लेकर कई युक्रेनी सैनिक और अमेरिकी अधिकारियों ने जेलेंस्की पर ही ठीकरा फोड़ा है। उनका कहना है कि अवदिवका से निकलने के दौरान भारी अव्यवस्था थी और रक्षा व्यवस्था पूरी तरहा से डह गई थी जिसकी वज़ा से रूसी सेना युक्रेनी फौज पर हावी होती गई। वहीं न्यूयोक टाइम्स का दावा है कि अवदिवका से निकलने की सटीग और जरूरी योजना के अभाव की वज़ा से भगदर जैसे हालात रहे। यहां तक कि खुद युक्रेनी सेनिक इसके लिए तयार नहीं थे। और जिस रफ्तार से रूसी सेना ने अवदिवका पर पूरी ताकत से हमला किया उसका अंदाजा भी नहीं लगाया गया था। वहीं दूसरी तरफ कुछ अमेरिकी अधिकारियों का मानना है कि अवदिवका से निकलने के लिए कोई ठोस योजनान नहीं बनाई गई थी। साथ ही इस दोरान सेना के भीतर अधिकारियों में बाच्चीत में भ्रम पैदा हुआ और रूसी फॉज ने युक्रेनी सेना को पीछे हटने के लिए सिर्फ एक ही सडक छोड़ी थी जो पहले से ही जर जर हो गई थी। और इन सभी कार्णों की वज़ा से अवदिवका में अफरात तफरी मची जिसमें कई सैनिकों की मौत हुई और कई सैनिक बंदी बना लिये गए।